हेलो फ्रेंट्स, आज किस वीडियो के द्वारा मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे लाइटनिंग फेशल मास्क या फिर फेस पैक जो आपकी तच्छा की रंगत को सुधारने में काफी ज्यादा मददकार हैं कई बार बाहर पल्यूशन में काम करने की वज़े से, धूर मिट्टी की वज़े से, दूप की वज़े से आपकी तच्छा पर ज्यादा डेट्स्तिंसल्स जमती चली जाती हैं और इसी की वज़े से आपका गोरा पर मानो कहीं खोसा जाता है आई ये आज इन सारे फेस पैक का इस्तिमाल करके और इनके बारे में जानकर उस खोय हुए निखार को वापस से ढूणने की कुशिश करें फेस पैक नमबर वन है शहत और नीमबू से एक चमच शहत के अंदर एक नीमबू के रसक अच्छे तरीके से निचोड लीजे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके अपने चहरे पर और करदन पर लगाकर 15 मिनट तक रखी और उसके बाद वाश कर लीजे अगर आप ऐसा करते हैं तो ये आपकी तच्छा की सारी गंदिगी को साफ करता है और दाख धबो को दूर करके रंगत को निखारने में मदद करता है फेस पैक नमबर टू है बेसन का फेस पैक दो चमच बेसन के अंदर चुटकी भर हल्दी और जरूरत के अरुसार दूद मिलाकर इसका एक फेस पैक तयार करके चहरे और गर्दन पर लगा लीजे आप चाहें तो इसे आप अपनी पीट पर टैनिंग वाली जगा पर या फिर अपने हाथों पर भी लगा सकते हैं और सूखने के बाद इसे वाश कर लीजे ये भी आपकी तचा के धीले पन को दूर करके उसे टाइट करने में और रंगत को सुधारने में मुदद करता है फेस पैक नमबर थी है मिल्क पाउडर एक चमच मिल्क पाउडर एक चमच शहर और कुछ बूंदे नीमू के रस्की मिलाकर फेस पैक तयार करें और चहरे और गर्दन पर लगाकर इसे अच्छे तरीके से 15 मिर्ट के रे सोखने दीजे और इसके बाद अपने चहरे को वाश कर लीजे यह भी आपके चहरे की खोई हुई रंगत को वापस लटाने में आपकी मदद करेगा आप चाहें तो इसे सब्ता में हर दिन इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि यह हर्बर है इसलिए इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है सो दोस्तों यह है कुछ ऐसे फेस पैक जो आपकी रंगत को निखारने में आपकी मदद करेंगे इन्हें ट्राइक जरूर करिए मेरी ब्यूटी और हैंसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए